दोस्तों, साल 2015 में आई फिल्म बाहुबली ने Bollywood से लेकर टॉलीवुड के सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। इसके बाद साल 2017 में बाहुबली 2 ने सिनेमा के इतिहास में नए रिकॉर्ड कायम किए। और अब आपको बता दें कि bahubali 3 भी बहुत जल्द ही आने वाली है। अगर आप भी bahubali 3 को देखने के लिए बहुत एक्साइटेड हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहें। आज की इस वीडियो में हम आपको बाहुबली के थर्ड पार्ट के बारे में ही कुछ इंटरेस्टिंग बातें बताने वाले हैं। आपको बता दें कि जल्द ही आपको बाहुबली के तीसरे पार्ट की फिल्म का टीजर और पोस्टर देखने को मिल सकता है। इस फिल्म के ट्रेलर को रिलीज होने में अभी थोड़ा टाइम तो लगेगा, लेकिन इस फिल्म का टीजर आपको बहुत जल्द ही देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसके डायरेक्टर भी अब इस फिल्म को बनाने के लिए बहुत बेताब हो गए हैं और पूरी एक्साइटमेंट से इस फिल्म की तैयारियों में जुट गए हैं। दोस्तों, फिल्मों की शूटिंग के लिए उत्तराखंड देश दुनिया के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल बन गया है। Bollywood के तमाम नामी गिरामी निर्देशक और कलाकारों की एक के बाद एक फिल्मों की शूटिंग यहीं हो रही है। इतना ही नहीं, Bollywood से लेकर हॉलीवुड तक उत्तराखंड में ही फिल्मों की शूटिंग करने के लिए बहुत एक्साइटेड रहते हैं। ऐसे में खबर है कि बाहुबली फिल्म के निर्देशक अपनी फिल्म के तीसरे पार्ट की शूटिंग यहीं करेंगे। खबरों की माने तो फिल्म के निर्देशक SS Rajamouli ने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत से बातचीत कर वहां पर बाहुबली के तीसरे पार्ट की शूटिंग की इजाजत भी मांगी थी। वहीं आपको बता दें कि अब बाहुबली के थर्ड पार्ट पर काम बहुत जोरों शोरों से शुरू हो गया है। SS Rajamouli इस फिल्म की कहानी पर बहुत ही पेचीदगी से काम कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि इसकी कहानी पिछली दोनों फिल्मों के मुकाबले बहुत ही बेहतरीन तरीके से बने और दर्शकों के दिलों में अपनी एक अलग जगह बनाने में कामयाब रहे। बाहुबली के थर्ड पार्ट को लेकर जब Prabhas से एक इंटरव्यू में सवाल किए गए तो उन्होंने कहा कि फिल्म के निर्देशक SS Rajamouli के पास अभी बाहुबली के लिए 10 से 12 स्क्रिप्ट्स तैयार बैठी हैं और वो बाहुबली के तीसरे पार्ट के लिए बहुत जी जान से मेहनत कर रहे हैं और इसके थर्ड पार्ट के लिए उन्हें बहुत ही ज्यादा मेहनत करने की जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि जिस तरह से बाहुबली के पहले और दूसरे पार्ट ने दर्शकों के दिलों में एक खास जगह बनाई है, उससे इसके तीसरे पार्ट के लिए उनकी उम्मीदें और भी ज्यादा बढ़ गई हैं, जिसकी वजह से निर्देशक SS Rajamouli को बहुत ही ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी।
Prabhas ने साथ ही अपने इंटरव्यू में ये भी कहा कि SS Rajamouli के पास बाहुबली के तीसरे पार्ट की स्क्रिप्ट पिछले पाँच सालों से है, लेकिन उन्होंने कभी भी इसके बारे में बहुत ही एक्साइटमेंट से नहीं सोचा। पर आज वो बाहुबली के तीसरे पार्ट के ऊपर बहुत ही जोरों शोरों से काम कर रहे हैं और फिल्म को एक सक्सेसफुल फिल्म बनाने के लिए वो जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं। आपको बता दें कि बाहुबली में महेंद्र बाहुबली की प्रेमिका के किरदार में तमन्ना भाटिया यानी कि अवंतिका की बस झलक ही दिखाई दी थी। ऐसे में उम्मीदें लगाई जा रही हैं कि बाहुबली के तीसरे पार्ट में इन दोनों की लव स्टोरी को आगे बढ़ाया जाएगा। बाहुबली के दूसरे पार्ट में बाहुबली अपनी मां से तो मिल गए थे, लेकिन अवंतिका के साथ उनकी लव स्टोरी आगे नहीं बढ़ पाई थी। शानदार डायलॉग्स, बेहद ही कमाल के विजुअल इफेक्ट्स और बेहद ही शानदार विजुअल इफेक्ट्स, एक्शन से भरपूर और एक पूरी तरह से मसाला फिल्म होने के नाते बाहुबली के तीसरे पार्ट में अब आपको इन सब का डबल डोज मिलने वाला है। बाहुबली के तीसरे पार्ट में आपको अमरेंद्र बाहुबली के रोल में Prabhas ही नजर आएंगे और खबरें हैं कि इस फिल्म के लिए Prabhas अब बहुत ही अलग तरीके के स्टंट्स की तैयारियों में जुट गए हैं। बाहुबली के तीसरे पार्ट में वो अब अलग ही तरह के एक्शन सीन्स करते हुए नजर आएंगे, जैसा कि आपने आज तक किसी और फिल्म में कभी नहीं देखा होगा। इसके अलावा इस फिल्म के तीसरे पार्ट में अब आपको इसके पहले दोनों पार्ट से और भी कहीं ज्यादा बढ़कर बेहतरीन विजुअल इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे और इसके अलावा इस फिल्म में और भी नए-नए कैरेक्टर्स जुड़ते हुए नजर आएंगे, क्योंकि फिल्म की कहानी को आगे बढ़ाने के लिए इस फिल्म में और भी कई दमदार कैरेक्टर्स की जरूरत पड़ने वाली है। बाहुबली के पहले और दूसरे पार्ट ने बॉक्स ऑफिस पर बेहतरीन प्रदर्शन करके कई रिकॉर्ड्स तोड़े थे और अब ऐसी ही उम्मीद इसके थर्ड पार्ट से भी लगाई जा रही है। तो दोस्तों, क्या आप भी बाहुबली के थर्ड पार्ट को देखने के लिए एक्साइटेड हैं? अगर हाँ तो अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही Bollywood इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही मसालेदार खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। फिर मिलूंगी Bollywood की एक और ऐसी ही चटपटी खबर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।